एक बार फिर स्वागत हैं आप सभी का हमारी यूट्यूब चैनल पर सभाई भट के फैंस सभाई भट के लिए एक ही बात बोल रहे हैं कि सभाई भट आखिरकार तुम कब आओगे दोस्तों हम आपको इस वीडियो में फुल डेटेल के साथ समझाएंगो इससे पहले आपसे सभाई भट के फैंस सभाई भट को इंडियन आडल में देखने के लिए काफी उतसुख हैं सभाई भट के ऐलिमिनेशन से उनके फैंस काफी नाराज हुए थे साथ ही दोस्तों आपको बता दें एक बार फिर से सभाई भट के इंटरी की मांग बढ़ने लगी है और कुछ लोगों का कहना है कि सभाई भट का एलिमिनेशन जनता के बोड के आदार पर नहीं हुआ बलके जजों ने खुद अपनी मर्जी से किया है साथ ही बता दें कि एक पत्रका में लिखा गया है कि गरीब कलाकार सभाई भट के साथ धोका किया गया है सभी ने इंडियन आइडल को स्क्रिप्र शो का नाम भी दे दिया है साथ ही अब आपको बता दें देखना ये होगा इस सभाई भट के सभी फैंस की बात रखी जाती है या नहीं सभाई भट के फैंस ये चाहते हैं कि सभाई भट गिरंड फिनाले में बापस आएं और अपनी बेहतरीन परफोमेंस दें और अपने फैंस को खुश करें दोस्तों आपको क्या लगता है क्या सभाई भट को गिरंड फिनाने में बापस आना चाहिए या नहीं हमें नीचे कमेंटे सेक्षन में जरूर बताएं और इस वीडियो को लाइक और शेर जरूर करें मिलते हैं नेचे वीडियो में धन्यवाद जुड़री ऐसे प्रेट से साथ